हेलो नमस्कार दोस्तों, फिर से आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले मतलब 3 ड्रीम11 की विनिंग टीम्स देखने वाले फैन कोड ECST10 rotate drum की। जी हाँ दोस्तों, मैच है VCC vs SAL के बीच की। इसकी 3 ड्रीम11 की विनिंग टीम्स देखने वाले। सबसे सरप्राइजिंग बात यह है दोस्तों कि देख सकते हैं यहाँ पे इन दोनों के बीच लगातार 2 मैचेस है। तो यहाँ पे ये वीडियो दोनों मैचेस के लिए रहेगा, लेकिन पहले हमें पहली मैच पर क्लिक कर लेनी है। और अगर अब तक यहाँ पे आपने टीम नहीं बनाई है तो क्रिएट अ टीम पर क्लिक कीजिएगा। लेकिन मैं ऑलरेडी 3 टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना है किसको नहीं लेना। आखिर में कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बनाएंगे वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे। और नए हैं तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे ही वीडियो आप तक पहुँचते रहे और आप अच्छी खासी अर्निंग करते रहे। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं my team पर क्लिक करके, और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शन है कीपर में, लेकिन अभी हम एक ही जो ऑप्शन के साथ जाने वाले कीपिंग के सेक्शन में BD lead इनके साथ ही जाएंगे। इसके अलावा बैटिंग की बात करें तो यहाँ पे भी 3 ही बल्लेबाजों को मैं ले रहा हूँ इस टीम में। ऑफकोर्स H Khan को ले रहा हूँ, जी माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे मैं N गिगानी के साथ जा रहा हूँ, उसके बाद जी वैन डर के साथ जा रहा हूँ। तो ये 3 अच्छे खासे ऑप्शन हैं जो हमने चूज़ कर लिए हैं। इसके बाद हमें चलना है ऑलराउंडर्स के सेक्शन पे। तो यहाँ पे इस टीम में मैं 4 ऑलराउंडर्स के साथ जाना चाहता हूँ। तो ऑफकोर्स we ल्यूबर्स को साथ ले रहा हूँ, एच हार्डक को ले रहा हूँ और एस अहमद को भी ले रहा हूँ। और चौथे जो ऑलराउंडर है यहाँ पे देख सकते हैं आर वाहिद को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इनमें से सभी ने करीब करीब काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है। तो ये 4 अगर आप अपनी टीम में लेंगे तो काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होने वाले, क्योंकि ये बैटिंग भी अच्छी कर सकते हैं, गेंदबाजी भी अच्छी कर सकते हैं। इसके बाद चलते हैं गेंदबाजी पर। तो यहाँ पे देख सकते हैं वी किंगमा को मैं इस टीम में ज़रूर शामिल करूँगा। यहाँ पे ऑप्शन है दोस्तों हमारे पास काफ़ी सारे, लेकिन कुछ ऐसे ऑप्शन है जिन्होंने लास्ट कुछ मैचेस में काफ़ी गंदा परफॉर्मेंस किया है, तो इसीलिए मैं थोड़ा हटके बनाना सोच रहा हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं वी किंगमा के बाद ए गोपीनाथ और एन जी निसार, इस तरह से 3 अच्छे खासे गेंदबाजों को मैंने अभी फ़िलहाल तो ले लिया है। लेकिन आगे हमें जो चेंजेस करने हैं वो थोड़े सोच समझ कर करने होंगे। तो कुछ ऐसे प्लेयर ज़रूर आने वाले हैं जिनका पिछले 1-2 मैचेस में परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन है, लेकिन उससे पहले उनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा था। तो अब चलते हैं कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे ऑफकोर्स देख सकते हैं वी ल्यूबर्स को इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ, सबसे ज़्यादा लोगों ने इनको पसंद दी है। वही vice captain BD Leeds को बना रहा हूँ, इनको भी काफ़ी ज़्यादा लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया है। अब टीम प्रीव्यू कर लेते हैं।
सबसे पहले बात करते हैं कीपिंग की, तो यहाँ पे अभी तो फिलहाल मैं एक ही कीपर के साथ जाना चाहूँगा, लेकिन अगले दो टीमों में कुछ ना कुछ चेंजेस मैं ज़रूर करता रहूँगा। बीडी लीड को ले रहा हूँ कीपिंग में। अगर बात करें बैटिंग की तो जी वैन डर को ले रहा हूँ, एच खान को ले रहा हूँ और एन गिगानी को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से 3 बल्लेबाज और एक कीपर हो चुके हैं। इसके बाद 4 ऑलराउंडर है जो कि बैटिंग भी कर सकते हैं, गेंदबाजी भी कर सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा पॉइंट मिलने वाले, आप को डबल पॉइंट मिलेंगे बैटिंग और बॉलिंग के, तो जिससे आपको फ़ायदा हो सकता है और आप ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं। उसके बाद देख सकते हैं एच हार्डक को ले रहा हूँ, आर वाहिद को ले रहा हूँ, एस अहमद को ले रहा हूँ और वी ल्यूबर्स को ले रहा हूँ। अगर गेंदबाजी की बात करें तो ऑफकोर्स 3 गेंदबाज है, अच्छे खासे गेंदबाज है। देख सकते हैं वी किंगमा को ले रहा हूँ, उसके बाद ए गोपीनाथ को ले रहा हूँ और जी निसार को ले रहा हूँ। तो इस तरह से 3 अच्छे खासे गेंदबाज भी हमने चूज़ कर लिए, अच्छी खासे हमारी टीम भी बन चुकी है। ऑफकोर्स इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना बेटर रहेगा स्मॉल लीग से। हाँ, फिर भी अगर आप स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना चाहें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर हो सके तो एक ग्रैंड लीग ज़रूर लगा दीजिएगा। उसके बाद चाहे जितनी भी स्मॉल लीग लगाइए कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी बेटर टीम है। अगर बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की तो देख सकते हैं यहाँ पे वी ल्यूबर्स काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं अभी तक, तो इसीलिए काफ़ी लोगों ने इनको पसंद दिया एज अ कैप्टन और मैं भी इनके साथ ज़रूर जाऊंगा, क्योंकि लोग दोस्तों याद रखिए आप मल्टीपल्स टीम लगाएंगे ग्रैंड लीग में तभी आपके जीतने के चांसेस रहेंगे, लेकिन अगर आप एक दो टीमों पर सोचेंगे कि ग्रैंड लीग जीत जाओ तो ये पॉसिबल नहीं। तो मैं ऑफकोर्स 3 टीम बताने वाला हूँ, जिसमें से पहली टीम में मैं ऑफकोर्स नॉर्मल कैप्टन और वाइस कैप्टन रखूँगा, क्योंकि काफ़ी लोगों ने इन दोनों को कप्तान और वाइस कैप्टन बनाया, वी ल्यूबर्स को और वाइस कैप्टन बीडी लीड को। तो मैं नॉर्मल रखूँगा, क्योंकि अगर ये सच में सक्सेस हो जाए तो भी आपको फ़ायदा होने वाला, और अगली दो टीमों में मैं जो चेंजेस करूंगा वो अगर सक्सेस हो जाए तो वहाँ पे भी आपको फ़ायदा। तो इसीलिए यहाँ पे इन दोनों के साथ ही मैं कप्तान और वाइस कप्तान के लिए बना जाऊंगा, और इस टीम को आप ज़रूर ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। अगर नहीं करना चाहे तो स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक ग्रैंड लीग लगाने की पूरी कोशिश कीजिएगा। इस टीम को से क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को एडिट करके दिखा देता हूँ, जहाँ पर मैंने और भी थोड़ी हटके टीम बनाई। यहाँ पर ऑफकोर्स देख सकते हैं कीपिंग से ही शुरुआत की है मैंने चेंजेस करने की। बीडी लीड तो रहेंगे हमारे दोस्त हमारे टीम में दोस्तों, लेकिन एम नदीम को भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। हाँ, आप पिछले एक दो मैचेस की बात करें तो ठीक ठाक ही परफॉर्मेंस है, लेकिन प्लेयर काफ़ी बढ़िया है, शुरुआत में काफ़ी बढ़िया खेल रहे थे, तो इसीलिए इनको भी लेना ज़रूरी है दोस्तों। इसके बाद बैटिंग की बात करें तो आप देख सकते हैं एच खान को ले रहा हूँ, उसके बाद जी वैन, यहाँ पे फिर से जी वैन डर को लेने वाला हूँ मैं, जी वैन डर के बाद मैं यहाँ पे एल कामती को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो ये भी अच्छे ठीक ठाक है दोस्तों, इनको एक टीम में ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि ग्रैंड लीग अगर जीतनी है तो आपको कुछ ना कुछ अलग ट्राई करना होगा। ऑलराउंडर्स पे चलते हैं तो पिछले टीम में 4 ऑलराउंडर के साथ गया था, लेकिन इस टीम में मैं 3 ही ऑलराउंडर के साथ जा रहा हूँ। वी ल्यूबर्स के साथ जा रहा हूँ, एस अहमद के साथ जा रहा हूँ, हाँ, और यहाँ पे आर वाहिद के साथ जा रहा हूँ। तो यहाँ पे ऑफकोर्स एच वार्डक को मैंने इस टीम में ड्रॉप किया है, तो कोई मतलब रिस्क नहीं है दोस्तों, अच्छी टीम बनने वाली है। अगर बात करें गेंदबाजी की तो एन सिंह को इस टीम में मैं ज़रूर लूँगा, इनको ट्राई कर रहा हूँ इस टीम में। उसके बाद ए गोपीनाथ को ले रहा हूँ और जी निसार, इन दोनों को ऑफकोर्स मैंने रहने दिया है टीम में। काफ़ी चेंजेस करने के बावजूद ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है और अब बढ़िया कैप्टन और वाइस कैप्टन चूज़ करने हैं। तो कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं दोस्तों BD lead को हमने पिछले टीम में वाइस कप्तान बनाया था, लेकिन इस टीम में मैं उनको कप्तान बनाने जा रहा हूँ। उसके अलावा एम नदीम को मैं वाइस कप्तान बना रहा हूँ। चलिए दोस्तों टीम प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कीपिंग की। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं BD lead को मैंने इस टीम में लिया है, एम नदीम को मैंने इस टीम में लिया है एज अ विकेट कीपर। अगर बात करें बल्लेबाजी के तो एल कामती को ले रहा हूँ, जी वैन डर को ले रहा हूँ और एच खान को ले रहा हूँ। बल्लेबाजी में 3 बल्लेबाज रहेंगे मेरे पास, क्योंकि मैंने ऑलरेडी यहाँ पे 2 कीपर ले लिए और उसी वजह से मेरे पास 3 ही ऑलराउंडर रहने वाले। वी ल्यूबर्स को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया, एस अहमद को भी मैंने इस टीम में ले लिया और आर वाहिद को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से 3 ऑलराउंडर भी मेरे पास है। अगर बात करें गेंदबाजी की तो ए गोपीनाथ है, जी निसार है और एन सिंह है। तो यहाँ पे दोस्तों ऑफकोर्स मैं ये नहीं कहूँगा कि मैंने कोई भी रिस्क नहीं लिया है। यहाँ पर 2-4 प्लेयर मैंने चेंज किए, जिसमें 1-2 प्लेयर कम से कम रिस्की मैंने लिए हैं, जो कि अगर अच्छा साबित हो तो आपको ग्रैंड लीग जिता सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर करा सकते हैं। तो इसीलिए कहूँगा दोस्तों इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए यूज़ करनी है नहीं करनी है आप अपने हिसाब से कर लीजिए, चेक कर लीजिए कि क्या लगता है आपको इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो मैं इसको ग्रैंड लीग के लिए तो ज़रूर कहूँगा, सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए आप अपने हिसाब से चेक करके लगाइएगा, लगानी है तो लगाइए, नहीं लगानी तो कोई प्रॉब्लम नहीं। बात करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो सबसे ज़्यादा परसेंटेज तो किसी और को मिले थे कप्तान के लिए, वाइस कैप्टन के लिए BD lead को सबसे ज़्यादा परसेंटेज मिले थे, तो मैं अभी उनको कप्तान बना रहा हूँ। सोचिए दोस्तों ये अगर सक्सेस हो जाते हैं तो आपको ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, इसीलिए इनको कप्तान और एम नदीम का भी परफॉर्मेंस अभी तक अच्छा खासा रहा है तो ज़रूर आप इनको वाइस कैप्टन बना सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों ये दोनों की दोनों कीपर है, तो ये भी हमें डबल पॉइंट दे सकते हैं, जैसे कि बैटिंग में दे सकते हैं। इसके अलावा कैचिंग, रनआउट या स्टंपिंग में भी एक्स्ट्रा पॉइंट हमें दे सकते हैं। तो इसीलिए इनको कप्तान और वाइस कप्तान बनाने से हमें काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, तो आप इसी तरह से कर सकते हैं। तो फिर से इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ जो कि इसी तरह से अच्छी खासी बनी है।
तीसरी टीम की बात करें तो BD lead को वापस मैंने रहने दिया है, इनको छोड़ना थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। यहाँ पे FD Lang को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। अगर बात करें बैटिंग में तो H Khan है, N गिगानी को वापस ले रहा हूँ और तीसरे जो है जी वैन डर को वापस यहाँ पे ले रहा हूँ। तो यहाँ पे ज़्यादा चेंजेस मैं इस टीम मतलब इस बैटिंग में तो नहीं कर रहा हूँ। इसके बाद ऑलराउंडर्स पर चलते हैं तो यहाँ पर मैंने देख सकते हैं वी ल्यूबर्स को फिर से ले लिया, H वार्डक को पिछले टीम में नहीं ले पाया था, इस टीम में ज़रूर लूँगा। इसके बाद आर वाहिद को भी मैंने इस टीम में शामिल रखा है। तो कुल मिला के यहाँ पे ज़्यादा रिस्क की टीम मैं नहीं बना रहा हूँ। अगर बात करें गेंदबाजी की तो यहाँ पे देख सकते हैं ए क्वासिम को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है, ए गोपीनाथ और जी निसार, तो इन तीनों को मैंने इस टीम में शामिल किया है एज अ गेंदबाज। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे टीम मैंने कुछ ही चेंजेस किए ज़रूर है, लेकिन एक भी चेंज ऐसा रिस्की चेंज नहीं किया है। कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे कैप्टन और वाइस कैप्टन मैंने काफ़ी सोच समझकर थोड़े हटके बनाए हैं। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं व्यू ल्यूबर्स पर ज़्यादा लोगों का ध्यान गया as a captain, BD Leeds को उसके बाद उन सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद दिया एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन, और दूसरे जो और एक कीपर थे उनको भी काफ़ी लोगों ने कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। तो देखिए दोस्तों इसकी वजह से आर वाहिद पर और एच वार्डक पर ज़्यादा लोगों का ध्यान नहीं गया है, तो इसीलिए मैंने इनको कप्तान और वाइस कप्तान बनाया है। इसके बाद टीम प्रीव्यू करते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं BD lead तो है ही मेरे पास कीपिंग में, लेकिन FD Lang को भी मैंने इस टीम में ले लिया है। अगर बैटिंग की बात करें तो जी वैन डर को भी लिया है, एच खान को लिया है और एन गिगानी को भी लिया है। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो एच वार्डक को लिया है, आर वाहिद को लिया है और वी ल्यूबर्स को भी रहने दिया है। अगर गेंदबाजी की बात करें तो ए वासिम को लिया है, ए गोपीनाथ को लिया है और जी निसार को लिया है। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी ज़बरदस्त बनी है दोस्तों। ऑफकोर्स इस टीम से ज़्यादा के बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आप ग्रैंड लीग जीत जाए, तो इसीलिए कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए यूज ज़रूर कीजिएगा। एक टीम कम से कम ग्रैंड लीग के लिए लगाइए, मतलब एक लीग कम से कम ग्रैंड लीग के इस पर ज़रूर लगाइएगा। उसके बाद चाहे आप इसे स्मॉल लीग के लिए यूज करें या ना करें कोई प्रॉब्लम नहीं, करेंगे भी तो भी काफ़ी बढ़िया टीम है, क्योंकि यहाँ पे कोई रिस्की प्लेयर मैंने शामिल नहीं किया है टीम में, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ग्रैंड लीग के लिए एक टीम ज़रूर, एक लीग ज़रूर लगाइएगा इस टीम पर, काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की जैसे कि आपको पहले बता रहा हूँ कि काफ़ी कम लोग हैं जिन्होंने इनको कप्तान और वाइस कैप्टन बनाया है, और अगर ये दोनों ज़्यादा सक्सेस हो जाते हैं तो आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। और कुछ 8% से ज़्यादा कुछ कम लोगों ने इनको 8% के आसपास ही लोगों ने इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। यानी सोच सकते हैं दोस्तों, अगर ये दोनों सक्सेस होते हैं तो 92% लोगों को फ़ायदा कम होने वाला है और 8% जिसमें आप रहने वाले हो उनको फ़ायदा ज़्यादा होने वाला। कप्तान बनाया आर आर वाहिद को और वाइस कैप्टन एच वार्डक को। आप उल्टा भी करना चाहे तो कर सकते हैं। हर टीम में आप मेरे वाइस कैप्टन को भी कहीं ना कहीं अगर ज़्यादा टीमें लगाते हैं तो कप्तान बना सकते हैं। तो कुल मिला के ये टीम ऑफकोर्स मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा क्योंकि काफ़ी अच्छी और ख़तरनाक टीम बनी है। हाँ, फिर भी अगर आप एक ग्रैंड लीग लगाने के बाद स्मॉल लीग लगाना चाहे तो ज़रूर लगा सकते हैं, लेकिन उससे पहले एक ग्रैंड लीग ज़रूर लगाइएगा। तो कुल मिला के ये टीम भी काफ़ी बेहतर बन चुकी है। इस टीम को भी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन तीनों टीमों में अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर आपको लगता है कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है तो आप चेंजेस कर सकते हैं। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। तो I hope आपको ये तीनों टीमें और मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा, और अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह के वीडियो आप तक पहुंचते रहे और आप अच्छे खासे अर्निंग करते रहे। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद और गुड बाय।